शांदार खबर पाने के लिए चैनल को सस्क्राइब करें बड़ी ही आधि गां में सार्दा नदी से बार्ट योवं कटान पुलीतों के रूबरू होकर उनके दर्द को समझा विधाय ज्यानतिवारी में छेतरवासियों की बार समस्याओं को सिचाई मंत्री के सामने रखते हुए कहा कि पांच परियोजनाओं पर सरकार द्वारा धनरासि उपलब्द कराई जा चुकी है जिस पर कारे चल रहा है परंदु दोर सेज परियोजनाओं की धनरासि यदि सिग्र उपलब्द करा दी जाए तो सार्दा नदी का कटान रुख सकता है अने था कि इस्तिती में यदि सार्दा नदी कहीं जील में गीर गई तो महा फ्रलय कारी हो जाएगा जिसके लिए सासन अस्तर से सिग्र ही धनरासि अवमुक्त कराई जाए सिचाई मंतरी निलगभग तील घंटे का समय नदी के किनारे गतीप करते हुए आम ग्रामिलों की समस्याओं को सुना मंतरी ने आस्वासन दिलाया कि आपके दुख दर्द को हम समझ रहे हैं आपकी समस्या को मैं सरकार के पटल बर रखूँगा मेरी सरकार पूरवरती सरकारों से हट कर काम करती है मैं विश्वास दिलाता हूँ कि मैं सिग्रेटी इस बिनासकारी बाड से निजात दिलाने के लिए कृत संकल्प करता हूँ वहीं विधायक ज्यानतिवारी ने कहा कि हम 24 घंटे आपके सांथ है पांच परियोजनाओं के टिंडर हो गए हैं जिन पर युद अस्तर पर कारेक्रम चल रहा है सेस दो परियोजनाओं की धनरासी अउमग्द होते ही कारेक्रम सुरू हो जाएगा इस असर पर उप जिला दिकारी बिसुमा ससी भुसंट राय जिला सूचना अधिकारी खंड बिकास अधिकारी छेतरा दिकारी बिसुमा तौकीर आमत ठाना तंबाउल एस ओ ओंपरकास सरो परदेश में हैं उसे आम जन मानिस की चिंता है और आम जन मानिस को ही ध्यान में रखके परियुजना बनाई जाती है चाहे जितने भी बड़ा प्रजेक्ट हो हमारे लिए पैसा महतपूर नहीं है हमारे लिए लोगों की जान और उनकी सुरक्षा महतपूर नहीं है इसको दो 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 आजा हूं